Welcome to Poker Zero to One, brought to you by Pocket52, जहां पहली बार हिंदी में हम आपको पोकर सिखाने की कोशिश करेंगे ताकि आप एक बेटर प्लेयर बन सको, पोकर की स्ट्रैटेजीज को समझ सको एंड होपफुली इस गेम को क्रैक कर सको। MTT multi table tournaments, ये पोकर का बहुत ज्यादा ही एक्साइटिंग फॉर्मेट है बिकॉज इसमें क्या होता है, बहुत ज्यादा थ्रिल होता है, धक धक रश बोलते हैं ना, वो होता है, और जीतने पे जो खुशी मिलती है वो एक अलग लेवल की होती है। इनफैक्ट जो पोकर का वर्ल्ड कप जिसे मैं कहता हूँ वर्ल्ड सीरीज ऑफ पोकर होता है, वो भी इसी फॉर्मेट में खेला जाता है। बट इसमें होता क्या है बताता हूँ। तो बेसिकली एमटीटी poker tournaments में ये होता है ना कि जो भी लोग ये खेलना चाहते हैं वो लोग एक थोड़ा पैसा देते हैं, एंट्री फी होती है वो देते हैं, उसके बदले उनको चिप्स मिलती है। बस फिर यही काम है कि आपको एंड ऑफ द टूर्नामेंट तभी होगा जब एक बंदे के पास जितने लोग ने भी पार्टिसिपेट किया सबकी चिप्स जिसने ले ली वो जीत गया। अब थोड़ा इजीली एक्सप्लेन करता हूँ। तो एक टूर्नामेंट का लेट रजिस्ट्रेशन पीरियड होता है, समझो तीन घंटे। तो तीन घंटे के अंदर जिसको भी टूर्नामेंट में पार्ट लेना है वो ले सकता है। वो तीन घंटे तक सब लोग एंट्री फी दो और टूर्नामेंट में पार्ट ले लो। सब लोग जिसने भी पार्ट ले लिया और रजिस्ट्रेशन पीरियड खत्म हो गया, उसके बाद एक एक करके लोग खत्म होने लगे। जैसे उनकी चिप्स खत्म हो गई तो वो टूर्नामेंट से बाहर, और फिर जो एंड में करीबन जो दस बीस तीस लोग होते हैं उनको पैसे मिल जाते हैं, वो लोग को पूरा प्राइस पूल मिलता है। अगर सौ लोग होते कोई फील्ड में तो करीबन पच्चीस टका फील्ड, मतलब पच्चीस लोगों को पैसे मिलेंगे, और जो टॉप टू थ्री में होते हैं उनको सबसे ज्यादा पैसे मिलते हैं। तो ये होता है फॉर्मेट टूर्नामेंट पोकर का। काफी इंटरेस्टिंग होता है, इसमें बहुत सारे डायनामिक्स आते हैं कि अगर मैं सपोज छब्बीस लोग बचे और पच्चीस लोग पेड है, तो एंड में जो छब्बीस पे आउट होता है उसके साथ थोड़ा यू नो कि कैसे उसके ऊपर प्रेशर डाले, तो ये सब चीजें उसको बहुत फन बनाती है टूर्नामेंट। एक चीज याद रखो कि जैसे कैश गेम्स में हर हैंड में पैसा एक्सचेंज होता है, अगर मैंने आपकी चिप्स ले ली तो मुझे उतने का वर्थ का पैसा मिल गया। टूर्नामेंट में ऐसा नहीं होता है। टूर्नामेंट में भाई वो चिप्स टूर्नामेंट में ही है, मैं जीतूंगा तब जब मैंने सबकी चिप्स ले ली है। वो चिप्स का एक्चुअल वर्थ पैसा नहीं होता बिकॉज एंट्री फी ऑलरेडी पहले चली गई होती है। सो टूर्नामेंट में यूजुअली क्या होता है, आईटीएम करके एक टर्म होता है, इन द मनी। मतलब क्या कि अगर सौ लोग ने खेला और पच्चीस लोग को पैसा मिलने वाला है तो twenty five people will be in the money, मतलब वो इन द मनी आ चुके। एंड टूर्नामेंट यूजुअली टॉप थ्री टॉप फाइव को सबसे ज्यादा पैसा मिलता है फ्रॉम द पच्चीस पीपल। तो इसलिए आपका एम ऑलवेज टूर्नामेंट में होना चाहिए कि मैं कितना ज्यादा डीप जा सकूं, final table last six people last three people पे फिनिश कर सकूं। अब टूर्नामेंट पोकर और कैश गेम्स में एक डिफरेंस ये है कि अपन ने पढ़ा था कैश गेम्स में ब्लाइंड्स फिक्स्ड रहती है कि अगर आप एक दो के टेबल पे हो तो small blind big blind one and two rupees हमेशा डालते रहेंगे थ्रू आउट द गेम।
बट टूर्नामेंट में एवरी से एक इंटरवल बोलते हैं उसको, लाइक दस मिनट का है, छह मिनट का है, उसमें ये ब्लाइंड्स बढ़ती रहती है। सपोज अभी है दस बीस, अगले हैंड में किसी को बीस चालीस डालना पड़ेगा, उसके दस मिनट के बाद चालीस अस्सी, उसके बाद अस्सी एक सौ साठ। इससे क्या होता है कि आपकी चिप्स कम होती जाती है, होती जाती है, और इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि लोगों को एलिमिनेट करना है ना, तो ही तो आपके पास एंड में एक विनर हो पाएगा। तो इसलिए टूर्नामेंट में आपको बहुत ज्यादा समझना होता है कि मैं छोटे चिप्स के साथ भी कैसे खेल सकता हूँ, कहाँ दूसरों पे प्रेशर डाल सकता हूँ। टूर्नामेंट में वो पढ़ाई करनी पड़ती है आपको। टूर्नामेंट पोकर यूजुअली एक ग्राइंड होती है, बिकॉज एक टूर्नामेंट एवरेज छह से आठ से दस घंटे तक भी चल सकता है। इसमें क्या होता है ना, बहुत सारे स्टेजेस होते हैं कि वो जो लेट रजिस्ट्रेशन पीरियड के तब तक अर्ली स्टेज होता है, फिर मिडिल स्टेज होता है और फिर लेट स्टेज होता है। इसमें अलग अलग डायनामिक्स आते हैं कि भाई पहले मैं सौ में से पहले पच्चीस तक कैसे पहुंच जाऊं ताकि मैं पैसे पच्चीस तक आ गया, उसके बाद अभी फाइनल सिक्स में कैसे आ जाऊं, फिर फाइनल सिक्स में भाई अब जीत कैसे जाऊं। और जीतना इसका मतलब होता है शिप करना, and that is like a big thing for all poker players कि मैंने टूर्नामेंट शिप कर दिया। तो ये सारे स्टेजेस बहुत ज्यादा थ्रिल प्रोवाइड करते हैं, जिससे गेम में बहुत ज्यादा मजा आता है। अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो तो आप इतना ज्यादा टूर्नामेंट प्रेफर ना करो, बिकॉज सिक्स सेवन आवर्स आपके पास टाइम नहीं होता है, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है कि चलो मैं थोड़ी देर खेलता हूँ उठ जाता हूँ, ऐसा नहीं होता है। So tournament players are serious grinders who are ready कि भाई अगर मैं सेशन करने बैठा हूँ तो सात आठ घंटे तो अब मैं कमिट करूंगा ही, अनलाइक कैश गेम्स जहां आप एक डेढ़ घंटे में भी उठ सकते हो। तो अभी बात करते हैं क्या क्या टाइप के tournaments होते हैं। तो बहुत सारे टाइप्स के होते हैं, मैं थोड़े क्विक बता देता हूँ। एक होता है फ्रीज आउट टूर्नामेंट। इसका मतलब क्या कि आपने एक बार टूर्नामेंट में एंट्री फी ले ली तो फिर आप वापस से आउट हो गए तो वापस से एंटर नहीं कर सकते। कई tournaments में क्या होता है कि आप वापस से एंट्री कर सकते हो जब तक लेट रजिस्ट्रेशन पीरियड है, मतलब तीन घंटे के अंदर आप कितनी बार भी आउट हो वापस री एंटर कर सकते हो, बट फ्रीज आउट में आप फिर से एंटर नहीं करते। दूसरे होते हैं बाउंटी tournaments. इसमें क्या होता है ना कि अगर आपने किसी की चिप्स ले ली, उसको ऑल आउट, उसको आपने उसको बस्ट कर दिया, तो उसके जो भी आपको उसके ऊपर एक बाउंटी होती है, उतना पैसा आपको मिलता है। तो अगर आपने दस लोग को एलिमिनेट किया तो दस लोगों की बाउंटी आपको मिलती है। तो it's a very interesting and fun format of poker. Tournament poker ना यार एक बहुत ज्यादा फन फॉर्मेट है यार। इसमें क्या है, अगर आपने एक बार भी डीप रन कर लिया, आप लेट तक चले गए, तो आपको इतना मजा आने वाला है कि आप फिर टूर्नामेंट पोकर कभी छोड़ ही नहीं पाओगे। ये सब स्टेजेस की फाइट कि कैसे आप पहले लेट रजिस्ट्रेशन से आईटीएम करेंगे, कैसे आप क्या स्ट्रेटेजी करोगे जिससे थोड़े लोग को आउट होने दो ताकि आप और ऊपर फिनिश कर सको, ताकि आपको ज्यादा पैसा मिले। बिकॉज जैसा लैडर में आप ऊपर जाओगे आपके पैसे का जो प्राइस पूल है आपका बढ़ते जाएगा। ये सब factors make it a lot of fun, not only के प्लेयर के लिए बट ऑल्सो जो लोग मुझे स्ट्रीम पे व्यू करते हैं उन लोग को भी बहुत ज्यादा मजा आता है। तो yes, that's all about tournament poker. आगे बढ़ते हैं और पढ़ाई करते हैं इन दिस सीरीज।